अगर आपके पास Bank account हो तो उस कंडीशन में HDFC Bank के credit card का statement चेक करना बहुत ही आसान होता है। अगर आपके पास Bank account अवेलेबल नहीं है तो उस कंडीशन में आप अपने अकाउंट का statement किस प्रकार से चेक करेंगे वो हम इस वीडियो में सीखेंगे। सो, यहाँ पे हमें credit card का statement चेक करना है। credit card के statement को without bank account से किस प्रकार से यहाँ पे हम चेक करेंगे उसका कंप्लीट वीडियो यहाँ पे है। सो, आपको यहाँ पे वीडियो में बने रहना है और आपको यहाँ पे एक लिंक भी मिलेगा जिसके थ्रू आप यहाँ पे ऑनलाइन अपने credit card का statement देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं या फिर रिवॉर्ड पॉइंट्स को रिडीम भी कर सकते हैं। इसके अलावा लिमिट भी वेरीफाई या फिर अपडेट या फिर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने कस्टमर केयर में कॉल करके लिंक मंगवा लिया है और इस लिंक को मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है और अगर आप चाहें तो इस लिंक को गूगल से भी फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास कुछ इस प्रकार से रजिस्टर्ड मैसेज आ चुका है, इसको मैंने यहाँ पे ओपन किया। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं माई कार्ड्स यानी कि एच डी एफ सी का ये ऑफिशियल वेबसाइट है जिसमें आप देख पा रहे हैं W W dot H D F C bank dot com. और इसके बाद आपको यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है। जनरेट ओ टी पी करने के लिए गेट ओ टी पी के ऊपर क्लिक करेंगे, एक ओ टी पी आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अलाउ कर देना होगा या फिर उस ओ टी पी को मैनुअली डाल सकते हैं। ओ टी पी आने के बाद आपको यहाँ पे ओ टी पी एंटर करना है और देन सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके बाद आपके पास यहाँ पे वेबसाइट कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। सो यहाँ पे एक कार्ड देखने को मिल जाएगा। कार्ड आपके पास एक या दो या फिर उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। आपको यहाँ पे एंटर लास्ट फोर डिजिट्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे अपने कार्ड के लास्ट के चार अंक डाल देने हैं। इसके बाद ऐड प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यानी कि आपका कार्ड यहाँ पे रजिस्टर हो जाएगा। प्रोडक्ट एडिट सक्सेसफुली आ गया, सो प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपके पास एक एक्टिव कार्ड आ गया होगा। मेरे पास यहाँ पे एक डीएक्टिवेटेड कार्ड भी आ रहा है क्योंकि मैंने पहले उस कार्ड को ब्लॉक करके रखा हुआ है। सो यहाँ पे मेरे पास एक ही कार्ड है करंटली। सो मैं यहाँ पे इस कार्ड के ऊपर क्लिक करके एरो में जाऊँगा और यहाँ से कार्ड को ओपन कर लूँगा। अब यहाँ पे मेरे पास कार्ड की सारी की सारी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएंगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, सबसे ऊपर कार्ड का नंबर आ जाएगा जो कि मास्क रहेगा। इसके अलावा नीचे लिमिट, कार्ड की समरी। इसके अलावा यहाँ पे सबसे नीचे को जाएंगे तो आपके पास यहाँ पे कार्ड का कंट्रोल रहेगा, यानी कि लिमिट को सेट करने का ऑप्शन आएगा, रिक्वेस्ट statement या फिर सेट पिन, ब्लॉक कार्ड या फिर और भी सर्विसेज यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। अगर मुझे यहाँ पे statement को डाउनलोड करना है तो मैं यहाँ पे रिक्वेस्ट statement के ऊपर क्लिक करूँगा।
इसके बाद यहाँ पे आपको मंथ चूज कर लेना है, जैसे कि आपको चाहिए सितंबर या फिर अगस्त या जुलाई, किसी भी मंथ का statement चाहिए तो उस मंथ को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड statement या फिर सेंड टू रजिस्टर्ड मेल, दो में से एक ऑप्शन को चूज कर लेना है। अगर आप सेंड टू रजिस्टर्ड मेल करेंगे तो आपकी मेल में यहाँ पे statement आ जाएगा, अदरवाइज आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे डाउनलोड statement के ऊपर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे इसका एक पासवर्ड रहेगा, इसका पासवर्ड क्या होगा वो मैं यहाँ पे चेक करके आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट में ही लिखा हुआ है, first four letter embossed on your credit card space not counted in capital letter. Capital letter में ही लिखना है आपको। जैसे कि आपका नाम अगर एस रविशंकर है तो विथ कार्ड नंबर लास्ट के फोर डिजिट्स ये रहेंगे, देन योर पासवर्ड क्या होगा, एस रवि। पहले के चार अंक यहाँ पे आ गए हैं एस आर ए वी, और इसके अलावा यहाँ पे कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट्स। जैसे कि मैं भी इनको डाल के देख लेता हूँ। मैं यहाँ पे अपने नाम के पहले के चार अक्षर डालूंगा, इसके अलावा कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट्स डालूंगा। मैंने यहाँ पे डाल दिया है। देन इसके बाद ओके के ऊपर क्लिक करूँगा। सो मेरे पास यहाँ पे डिटेल्ड statement ओपन हो गया है। सो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि किस प्रकार से हम without bank account या फिर विदाउट कस्टमर आईडी के HDFC Bank के credit card का statement किस प्रकार से चेक करते हैं। ऐसे ही आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।